हाय एवरीवन, स्वागत है आपका सुषमा का तड़का में। नवरात्रि स्पेशल मालपुए की recipe लेके आई हूँ, जो बिना चाशनी के बनेगी। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं। तो इसके लिए मैंने ले लिया है एक केला। केला को मैं बहुत ही अच्छे से मैंने मैश कर लिया है। अब इसमें मैं ऐड कर दूँगी तीन से चार चम्मच चीनी। उसको अच्छे से मैं केले के साथ मिला लूँगी। चीनी आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आप मीठा पसंद करते हैं तो आप ज़्यादा चीनी ऐड करें, कम पसंद करते हैं तो कम कर दें, बिल्कुल आपकी मर्ज़ी है। अब इसमें मैं ऐड कर दूँगी मलाई और एक कटोरी दूध और उसको अच्छे से मैं फेंट लूँगी ताकि चीनी, केला और दूध बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाए। इसको अच्छे से चलाते हुए मैंने फेंट लिया है। अब इसमें मैं ऐड कर दूँगी एक कटोरी मैदा। आप चाहे तो यहाँ आटा भी यूज़ कर सकते हैं, पर मैं मैदा में बना रही हूँ तो इसलिए मैंने मैदा ऐड किया है। मैदे को मैं एक बार में सारा नहीं इसमें डाल रही हूँ, मैं थोड़ी थोड़ी मात्रा में डाल के इसको अच्छे से मिलाते हुए इसका एक बहुत ही अच्छा सा बैटर तैयार करना है। और एक बार मैं डाल दूँगी तो उसमें लम्स बन जाएँगे, तो इसलिए मैं धीरे धीरे इसमें ऐड करूँगी और बिल्कुल लम्स नहीं बनने चाहिए, इतने अच्छे से इसे फेंट लेना है। मैंने सारे मैदे को इसमें ऐड कर दिया है और उसे अच्छे से मैं फेंट लेती हूँ। अब ले लिया मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स, मैंने काजू लिया है, आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। मैं उसे कूट के ऐड कर रही हूँ, आप चाहे तो उसे काट के भी ऐड कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, पर मैं कूट के ऐड कर रही हूँ क्योंकि मेरे बच्चे पसंद नहीं करते, इसलिए मैं उसे अच्छे से इसमें मिक्स कर देती हूँ। सारे बैटर में मैंने ड्राई फ्रूट्स को ऐड कर दिया है। आप चाहे तो इसमें अपने पसंद के और भी ड्राई फ्रूट्स आप ऐड कर सकते हैं। अब बिल्कुल परफेक्ट बैटर तैयार हो गई है। अब एक कढ़ाई गरम किया, उसमें ऐड कर दिया refined oil. जब refined oil पूरी तरह से गर्म हो जाए तब उसमें मैं पुए का बैटर ऐड करूँगी। मैंने एक पुए का बैटर इसमें ऐड कर दिया है और उसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे मैं उसे सेकूँगी। आप चाहे तो एक बार में तीन से चार पुए भी ऐड कर सकते हैं, पर मैं थोड़ा सा पुए को इसमें सिकने देती हूँ, उसके बाद मैं उस जगह दूसरे पुए को मैं ऐड करूँगी ताकि मुझे सेकने में परेशानी ना हो और पुए जले ना, इसलिए मैंने एक को थोड़ा सा मैंने सेक लिया है, दूसरे को भी मैं ऐड कर दिया। अभी मैं तीसरा बैटर भी इसमें ऐड कर दूँगी। पहला पुआ मेरा नीचे से सिक रहा है, अब मैं उसे पलट देती हूँ पहले। जब ये अच्छे से सिक जाए ना तो ये नीचे से ये ऊपर आ जाती है तेल में। दूसरा भी देख सकते हैं आप, बहुत ही अच्छे से फूल चुकी है। इसको मैं अच्छे से पलट देती हूँ। बहुत ही सॉफ्ट मालपुए बनते हैं, बिना चाशनी के ही ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं। इसे सभी कोई पसंद करेंगे। आप इस तरीके से आप पुआ बनाओगे तो। इस तरीके से मैंने तीसरा भी बैटर इसमें ऐड कर दिया है पुए का, और उसे भी मैं पलट पलट के सेक लूँगी। मीडियम टू हाई फ्लेम पे ही इसे मैं सेकूँगी। ये बहुत ही जल्दी सिक जाती है, एक से दो मिनट में ही बहुत ही आसानी से ये बन जाती है। इस तरीके से मैंने पहला पुआ मैंने सेक लिया है, अब उसे मैं निकाल देती हूँ। इसी तरीके से मैंने सारे पुए बना के तैयार कर लिए हैं। तो बिल्कुल आसानी से आप घर में मालपुए बना के तैयार कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो मुझे लाइक करें, कमेंट करें और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.